हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हमको नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो ऐप है बहुत amazing है। आज की इस ऐप की लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से जाके आप इसे यूज़ कर सकते हैं। बहुत amazing है आज की ये ऐप, कैसे यूज़ करना मैं आपको बताता हूँ। <clears throat> दोस्तों वैसे तो ये launcher है और ये launcher कोई ऐसा वैसा launcher नहीं है, बहुत ट्रस्टेड launcher है और ये launcher है microsoft का। इसकी लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। दोस्तों वैसे तो launcher का काम सीधी सी बात है, यूआई होता है। ओके दोस्तों, यूज़र इंटरफेस। ओके दोस्तों, जो आपका लुक आपके मोबाइल का डिफरेंट करते हैं। तो दोस्तों microsoft ट्रस्टेड है, ट्रस्टेड ऑब्वियसली आपको ऑर्गेनाइजेशन बहुत अच्छी कंपनी है microsoft, इवन दुनिया की नंबर वन कंपनी में इसे गिना जाता है। ओके दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ का इसका एक launcher है, इसे आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत अच्छा launcher है। जैसे ही आप इसे यूज़ करेंगे इसका देखिए इफेक्टिव बहुत है, बहुत ही ज़्यादा रिलायबल लगता है मुझे ये। इसे यूज़ करके देखेंगे आपको बहुत अच्छा लगेगा ये। ओके दोस्तों, आप जैसे ही इसे इंस्टॉल कर लेंगे इसका लुक बहुत ही प्रेटी है, इसे यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। ओके दोस्तों, जैसे कि अगर आपको कोई एप्लीकेशन चाहिए तो इस तरीके से आप इसे ड्रैग कर सकते हैं और यहाँ पे ये सारी एप्लीकेशन जितनी भी होती हैं, अनलाइक android ये बहुत अच्छा आपको प्रोवाइड कराता है लुक। यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। ओके दोस्तों, बहुत ही सही लुक ये आपको आपके मोबाइल का प्रोवाइड कराता है, बिल्कुल microsoft की तरह। जैसे कि आपने देखा होगा microsoft के जितने भी आइकन्स रहते हैं वो दोस्तों स्क्वायर में रहते हैं। इवन microsoft का आइकन भी स्क्वायर में ही रहता है। तो यहाँ पे भी सारे आइकन स्क्वायर में ही आपको शो होंगे और यूआई बहुत ही सही प्रोवाइड कराते हैं ये लोग। ओके दोस्तों, एक बार इसको ज़रूर लुक कीजिएगा, देखिएगा, बहुत अच्छी एप्लीकेशन लगी मुझे ये और यूज़ करके देखेंगे। यहाँ पे देखिए जैसे अल्फ़ाबेटिकली दिखाते हैं, हालांकि बहुत सारे launcher प्रोवाइड कराते हैं, लेकिन ये काफ़ी रिलायबल है और काफ़ी बहुत ही ज़्यादा लाइट वेटेड है और बहुत अच्छा है ये launcher. यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। सारी एप्लीकेशन जैसे आपको प्रोवाइड कराई जाती हैं वहाँ पे इस तरीके से आप इसे ड्रैग कर सकते हैं। ये तो जनरली आपको ज़्यादातर देखने को मिल ही जाता है और यूज़ कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात इसमें यह है, जैसे ही आप इस launcher को यूज़ करेंगे they will ask you for the most like app. आपकी जो भी लाइक ऐप होंगी, यानी कि लाइक ऐप का मतलब है जो भी आपको पसंदीदा ऐप होंगी उनको सेलेक्ट करने को बोलेगा और जो सेलेक्टेड ऐप होंगी उनको ये सबसे ऊपर शो करेगा। सबसे ऊपर कहने का मतलब है उनको सबसे ज़्यादा शो, वो सबसे ऊपर आपको शो होंगी। ओके दोस्तों, तो यूज़ करके ज़रूर देखिएगा इस एप्लीकेशन को, काफ़ी अच्छी है, काफ़ी बेस्ट है ये एप्लीकेशन। मज़ा आएगा अगर आप इस एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे तो। बाकी देख सकते हैं काफ़ी फ्लेक्सिबल है ये ऐप, जैसे कि बहुत ज़्यादा launcher होते हैं। ओके दोस्तों, लेकिन ये launcher काफ़ी लाइट वेटेड है और काफ़ी अच्छा है, यूज़ करके देखिएगा। इवन microsoft का है तो इसमें दिक्कत की कोई बात है ही नहीं।
उम्मीद है समझ में आया होगा किस तरीके से इस लॉन्चर को आप यूज़ कर सकते हैं। एक बार इंस्टॉल करना है, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक आपको प्रोवाइड करा दूंगा। जैसे ही आप इसे डाउनलोड कर लेंगे, इंस्टॉल कर लेंगे, इस तरीके से लुक आपको देखने को मिल जाएगा। इवन अगर आपको कुछ टाइम बाद ऐसा लगता है कि ये आपके लिए सूटेबल नहीं है तो आप इसे अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। बाकी ये बहुत amazing है, बहुत सारे लोग इसे यूज़ करते हैं। इसके मिलियंस में डाउनलोड्स हैं, मिलियंस में पॉजिटिव reviews हैं, आप एक बार चेक कर सकते हैं। ओके दोस्तों, यूज़ करके ज़रूर देखिएगा, लुक बहुत सही है इसका। अगर आपको सर्च करना है तो यहाँ से जाके आप सर्च भी कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अलाउ कर दीजिए और सर्च कीजिए। ओके दोस्तों, जो भी चीज़ आपको सर्च करनी है, तो अच्छी एप्लीकेशन है, यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। तो और उसके अलावा यहाँ पे आके रिसेंट ऐप में आके आप फ़िल्टर सेट वगैरह कर सकते हैं, जो कि ज़्यादातर उसमें नहीं होता है। तो यहाँ पे आप हिडन ऐप वगैरह जो हिडन करेंगे ऐप, वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये इसका एक प्लस पॉइंट है, तो मज़ा आएगा अब अगर आप इस एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे तो। डिस्प्ले लेआउट वगैरह अगर आपको चाहिए, वर्टिकल की जगह हॉरिजॉन्टल चाहिए तो आप यहाँ पे जाके हॉरिजॉन्टल इस तरीके से कर सकते हैं। ओके दोस्तों, ये ज़्यादातर हर किसी लॉन्चर में प्रोवाइड नहीं होता है। देन दोस्तों एक और लेआउट दे रखा है अल्फ़ाबेटिक लिस्ट। अल्फ़ाबेटिक लिस्ट में भी ओके इस तरीके से कर सकते हैं और ये इस तरीके से कूल दिखाई देता है। ओके दोस्तों, हिडन ऐप्स में जाके जो भी हिडन करेंगे ऐप वो यहाँ पे आप हाइड कर सकते हैं और देन हिडन ऐप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके दोस्तों, ये इसका तीसरा प्लस पॉइंट है, तो यूज़ कीजिएगा, अच्छी लगेगी आपको एप्लीकेशन। विजिट को अगर होम स्क्रीन पे ऐड करना है किसी को तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। इस तरीके से ये विजिट ऐड करनी है, यानी क्रोम की करनी है, कॉन्टैक्ट की करनी है, जो भी आपको करनी है वो यहाँ से आप कर सकते हैं। ओके दोस्तों, काफ़ी कुछ डिटेल में बता दिया, बाकी आप यूज़ कीजिएगा इस एप्लीकेशन को, काफ़ी बहुत अच्छी एप्लीकेशन है ये। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, वहाँ से जाके आप इसे यूज़ कर सकते हैं।
उम्मीद है ये एप्लीकेशन आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।